Hello everyone, welcome to Academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। आप लोगों के मांगों पर यह वीडियो लाई जा रही है। आप लोग बहुत दिन से मांग कर रहे थे कि अग्निपथ भर्ती जो हो रही है उसमें बहुत लोगों से फॉर्म भरते नहीं बन रहा है और बहुत दिन से आप लोग मैसेज भी कर रहे थे, चाहे इंस्टाग्राम पे हो गया, चाहे फेसबुक पेज पे हो गया, और बहुत सारे व्हाट्सअप पर भी मैसेज कर रहे थे जिन जिनके पास पर्सनली मेरा नंबर है कि सर इसमें जो आप लोग की लंबाई क्या होगी, योग्यता क्या होगी, उम्र क्या होगी। बहुत लोगों से रजिस्ट्रेशन जो है फॉर्म भरते ही नहीं बन रहा है। तो इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलने वाली है। वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा। आप लोग आधी अधूरी वीडियो देख के कमेंट करने लग जाते हैं। आप लोग पूरा वीडियो देखेंगे तो आप लोग को डाउट पूरा क्लियर हो जाएगा, कोई भी सवाल नहीं रहेगा। कुछ एक दो सवाल रह भी जाते हैं तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, या आप लोग इंस्टाग्राम पे और जिसका पर्सनली नंबर है वो आप लोग व्हाट्सएप पर भी पूछ सकते हैं कमेंट करके, मैसेज करके, ठीक है। आप लोग वीडियो को ध्यान दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप लोग की तैयारी भी इस चैनल पर अब शुरू कर दी जाएगी। आप लोग को डे बाय डे आप लोग को वीडियो मिलेगी, चाहे आप लोग एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हो, चाहे नेवी की, चाहे आप लोग इंडियन आर्मी की, ठीक है, तीनों की तैयारी करवाई जाएगी। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जो लेटेस्ट अपडेट आती है, न्यूज़ आती है, आप लोग को इस चैनल पर सबसे पहले अपडेट कर दी जाती है। चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेंगे अग्निपथ योजना की वैकेंसी के बारे में जानेंगे कि भर्ती प्रक्रिया आप लोग से कब से कैसे शुरू की जा रही है। आप लोग बता दूं कि अग्निपथ योजना में दो सेनाओं के लिए भर्ती तारीख आ चुकी है। अभी आप लोग ध्यान है, दो सेना का, तीनों सेना को वैसे तो आ चुकी है, लेकिन डेट क्लियर नहीं हुई है। तीनों सेना की भर्ती के लिए केवल ऑनलाइन आवेदन ही किया जा रहा है। ध्यान दीजिएगा, आप लोग को ऑफलाइन आवेदन नहीं किया जा रहा है, केवल तीनों सेनाओं में ऑनलाइन आवेदन की ही किया जा रहा है। आप भारतीय सेना के ऑफिशियल वेबसाइट पर, यानी जिस सेना में आप लोग जाना चाहते हैं, चाहे इंडियन एयरफोर्स हो गया, चाहे आप लोग इंडियन आर्मी हो गया, चाहे आप लोग नेवी हो गया, किसी भी सेना में जाना चाहते हैं तो आप लोग उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। ध्यान दीजिएगा, जाकर सेना भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन भरने के लिए सभी कैटेगरी के लिए ये जितनी भी पोस्ट है उसके लिए दो सौ पचास रुपये आप लोग को पोस्ट यानी फीस रखी गई है रजिस्ट्रेशन के लिए, यानी फॉर्म भरने के लिए दो सौ पचास रुपये आप लोगों की फीस रखी गई है। इस बात का आप लोग जरूर ध्यान रखें। और ध्यान दीजिएगा, वायुसेना भर्ती के लिए चौबीस जून दो हज़ार बाईस से आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। ध्यान दीजिएगा, चौबीस जून से जो है आप लोग यदि इंडियन एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं तो चौबीस जून से आप लोग जो है आवेदन प्रक्रिया फॉर्म भरने की डेट आप लोग को शुरू हो चुकी है। पहले भी मैं वीडियो इस पर बना चुका था, लेकिन अभी फिर से आप लोग को जानकारी दे रहा हूँ। जो लोग अभी तक फॉर्म नहीं भरे आप लोग अपडेट कर लीजिएगा। अग्निवीर फर्स्ट बैच के रजिस्ट्रेशन जो होने का चौबीस जुलाई दो हज़ार बाईस से ऑनलाइन परीक्षा प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। दिसंबर तक सभी अग्निवीरों का नामांकन हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, दिसंबर तक जो है सभी अग्निवीर, जितने भी अग्निवीर हैं उनका नामांकन हो जाएगा और 30 दिसंबर 2022 से सभी अग्निवीरों की ट्रेनिंग शुरू कर दी जाएगी। जितनी भी ट्रेनिंग, चाहे आप लोग किसी भी कैटेगरी के किसी भी यानी ग्रुप से हैं, आप लोग को 30 दिसंबर के बाद आप लोग की ट्रेनिंग शुरू कर दी जाएगी। सबसे बड़ी न्यूज़ है, आप लोग इस बात का जरूर ध्यान रखें। चलिए अब जान लेते हैं कि आप लोग जो जल सेना या नौसेना भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया 1 जुलाई से शुरू हो चुकी है। कब से? न जल सेना और नौसेना भर्ती प्रक्रिया 1 जुलाई से शुरू हो चुकी है। 21 नवंबर से नौसेना का पहला अग्निवीर ट्रेनिंग उड़ीसा में शुरू होगा। यानी 21 नवंबर से पहला जो ट्रेनिंग होगा, ये ट्रेनिंग पहला जो ट्रेनिंग शुरू होगा ये उड़ीसा में शुरू होगा। ऐसे ऐसे हर जोन में आप लोग का शुरू कर दिया जाएगा। सबसे पहला जो है उड़ीसा में इसका ट्रेनिंग दिया जाएगा जल सेना नौसेना का, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं भारतीय थल सेना के लिए सभी आवेदन प्रक्रिया जुलाई से शुरू कर दी जाएंगी। इसका नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं किया गया। आप लोग बता दूं भारतीय थल सेना का जो है नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं किया गया है, लेकिन अब जल्द से ही इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया जाएगा। अग्निवीरों की भर्ती कैटेगरी क्या होगी, आप लोग पूछेंगे कि पोस्ट क्या क्या होगी, उसमें किस किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उसी के बारे में बात करें। कैटेगरी क्या होगी यानी कौन कौन सी पोस्ट होगी, आप लोग बता दूं पहली जो पोस्ट है यानी पहली कैटेगरी है अग्निवीर जनरल ड्यूटी। बहुत लोगों को नहीं पता होगी जनरल ड्यूटी होती क्या है। इस पद के लिए ध्यान दीजिएगा, जनरल ड्यूटी इस पद भर्ती के लिए उम्मीदवारों को पैंतीस परसेंट सॉरी पैंतालीस परसेंट अंकों के साथ दसवीं पास होना आवश्यक है। यदि 45% से नीचे मार्क्स है तो आप लोग जनरल ड्यूटी के लिए फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, दूसरे के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और सभी विषयों में 33% अंक होना चाहिए, यानी 33% आप लोग का हर सब्जेक्ट में, जैसे टेंथ में आप लोग पैंतालीस परसेंट तो है, लेकिन सभी में तैंतीस तैंतीस मार्क्स पाना चाहिए, तभी आप लोग इसके लिए अप्लाई होना चाहिए। ग्रेडिंग सिस्टम का पालन करने वाले बोर्डों के लिए दसवीं कक्षा में न्यूनतम डी ग्रेड होना चाहिए। यानी जिन बहुत सारे सीबीएसई हो गया, बहुत सारे यूनिवर जो बोर्ड होते हैं वो ग्रेडिंग सिस्टम अपनाए हुए हैं, तो उनको बोला गया है कि डी ग्रेड, कम से कम डी ग्रेड आप लोग को न्यूनतम मार्क्स होना चाहिए, तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई करना कर देना चाहिए। और सभी विषयों में तैंतीस परसेंट अंक से सिगरेट होना चाहिए, सिगरेट होना चाहिए, तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, जिसका ग्रेडिंग है डी ग्रेड और जो दसवीं बोर्ड से है परसेंटेज में है तो पैंतालीस परसेंट होना चाहिए, तभी आप लोग अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अग्निवीर टेक्निकल के लिए ध्यान दीजिएगा, अग्निवीर टेक्निकल के लिए इस भर्ती प्रक्रिया के लिए उम्मीदवारों को पचास परसेंट अंकों के साथ बारहवीं कक्षा में पास होना चाहिए। फिजिक्स कम मैथ्स कम केमिस्ट्री था कम इंग्लिश में पचास प्रतिशत अंक होना चाहिए, यानी फिजिक्स मैथ्स केमिस्ट्री में कम से कम पचास परसेंट अंक होना चाहिए, तभी आप लोग अग्निवीर ट्रेनिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अग्निवीर क्लर्क की बात करें तो क्लर्क इस भर्ती प्रक्रिया के लिए उम्मीदवारों को साठ परसेंट अंकों के साथ बारहवीं पास होना चाहिए। अग्निवीर टेक्निकल के लिए पचास परसेंट, अग्निवीर क्लर्क के लिए साठ परसेंट अंकों के साथ बारहवीं पास होना चाहिए। अंग्रेजी और गणित में पचास परसेंट अंक होना चाहिए। किसके लिए? अंग्रेजी एवं गणित में पचास परसेंट अंक होना चाहिए। अग्निवीर ट्रेड्समैन के लिए, अग्निवीर ट्रेड्समैन भर्ती के लिए तैंतीस परसेंट अंकों के साथ मान्यता बोर्ड दसवीं पास होना चाहिए। किसी भी मान्यता बोर्ड से यदि आप लोग तैंतीस परसेंट मार्क्स से दसवीं पास हैं तो आप लोग इस फॉर्म अग्निवीर ट्रेड्स पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अग्निवीर ट्रेड्स और आठवीं पास, इन पदों में भर्ती के लिए उम्मीदवारों को आठवीं पास अनिवार्य है। साथ ही सभी विषयों को मिलाकर तैंतीस परसेंट अंक होना चाहिए अग्निवीर ट्रेड्समैन आठवीं पास के लिए। ठीक है, ये बहुत ही आप लोग कुछ है तैंतीस परसेंट मांग सभी लोग सभी को हो जाते हैं, तो आप अग्निवीर ट्रेड्समैन के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
सबसे बड़ी बात है अग्निपथ में कितनी हाइट होनी चाहिए होनी चाहिए। अग्निपथ जो योजना है उसमें हाइट आप लोग कितनी मांगी जा, जाएगी। अधिकतर लोग को यह पूछ पूछ रहे हैं, यानी बहुत से लोग सवाल भी कर रहे हैं, मैसेज भी आ रहे थे कि अग्निपथ में लड़कों की हाइट कितनी होनी चाहिए और अग्निपथ में क्लर्क में कितनी हाइट होगी, तो उसका उत्तर हम नीचे दे रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। अग्निपथ में लंबाई, ध्यान दीजिएगा, अग्निपथ में लंबाई 2022 से सभी वर्गों के लिए, चाहे कोई भी वर्ग हो, 2022 से सभी वर्गों के लिए अलग अलग निर्धारित की गई है, जो इस प्रकार है। अग्निवीर जनरल ड्यूटी के लिए देख लीजिए चार पोस्ट जैसे आप लोग को कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। जनरल ड्यूटी के लिए एक सौ सत्तासी, एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट होना अनिवार्य है। कितना? 170 सेंटीमीटर, चेस्ट 77 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर एक्सप्रेशन यानी फुलाने पर आप लोग को बढ़ना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, आपने जो हाइट है 170 मीटर, चेस्ट यानी सीना 77 सेंटीमीटर, 5 मीटर फुलाने पर। अग्निवीर कलर के लिए एक सौ बासठ मीटर हाइट होना चाहिए, 77 मीटर सीना होना चाहिए, चेस्ट होना चाहिए, तभी आप लोग अग्निवीर कलर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड्समैन आठवीं और दसवीं के लिए भर्ती के लिए 170 मीटर आप लोग को लंबाई होना चाहिए और भर्ती के लिए 77 सेंटीमीटर आप लोग की चेस्ट अनिवार्य कर दी गई है। ठीक है, यानी कुल मिला के आप लोग 170 आप लोग को होना चाहिए, बस कलर को छोड़े कलर में एक सौ बासठ मांगा गया है। ठीक है, इस बात का आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे। और आप लोग को जो फिट, मेडिकल बात करें, फिजिकल की बात करें, अन्य शारीरिक योग्यताएं जो है, कई उम्मीदवार अग्निपथ हाइट एवं वेट की जानना चाहते हैं, इसलिए आपको यहाँ पर अग्निपथ के लिए हाइट और वेट की जानकारी दी गई है। आप लोग बता दूं, इसमें आप लोग किसी भी उम्मीदवार को आंखों से संबंधित कोई समस्या हो तो उस कोई भर्ती के लिए समस्या पैदा कर सकती है। यदि आंख में कोई समस्या है तो डॉक्टर से पहले आप लोग चेकअप करवा लें आप लोग आंखों में कोई समस्या है कि नहीं है, नहीं तो आप लोग भर्ती होने के बाद भी आंख में कोई समस्या है तो आप लोग बाहर कर दिया जा सकता है। ठीक है, और सेना भर्ती के लिए सभी उम्मीदवारों का वजन, लंबाई उनकी उम्र के अनु, अनुपात के अनुसार होना चाहिए, यानी लंबाई जितनी है उसके अनुसार आप लोग का वजन भी होना चाहिए। ठीक है, आप लोग ध्यान रखना है। अगला है, सेना भर्ती में होने के लिए सुनने की क्षमता असमान होना चाहिए, लगभग छः मीटर की दूरी पर होने पर आवाज़ को सुनना और समझना आना चाहिए, यानी कान साफ सफाई अच्छे नहीं, आप लोग को अच्छे से सुनाई देना चाहिए, तभी आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फिजिकल के लिए क्वालिफाई करेंगे, मतलब फॉर्म तो अप्लाई कर सकते हैं लेकिन फिजिकल के लिए क्वालिफाई नहीं करेंगे। सभी उम्मीदवार को अग्निवीर बनना चाहते हैं तो उसके मसूड़े की स्वस्थ होने चाहिए, साथ ही चौदह डेंटल पॉइंट होने चाहिए, यानी जो आप लोग के दांत के मसूड़े होते हैं बिल्कुल स्वस्थ होने चाहिए, तभी आप लोग इसको लिए। और चौदह जो पॉइंट दांत के दिखाई देते हैं वो भी आप लोग को सामने से दिखाई देना चाहिए, तभी आप लोग इसलिए क्वालिफाई करते हैं। और मेडिकल संबंधी और सूचना जो होगी आप लोग को अपडेट करते रहेंगे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो मेडिकल संबंधी और जानकारी होती हैं उसको भी हम लोग जल्दी से साझा करेंगे। अग्निपथ योजना के आवेदन कैसे करें, बहुत लोगों को डर रहा था, इसमें आप लोग बताने वाला हूं कि आप लोग को सर्वप्रथम भारतीय सेना के अधिकारी वेबसाइट पर जाएं चाहे और कैप्चा भरें। ध्यान दीजिएगा, अधिकारी वेबसाइट पर जैसे ही आप लोग जाएंगे, लॉगिन करेंगे तो आप लोग कैप्चा जैसे ही एक के नीचे आप लोग कुछ लिखा आता है यू बी सी डी, यानी कुछ भी लिखा आता है, हर समय कैप्चा जो है बदलता रहता है, उसको जैसे आप लोग भरेंगे, यदि आपका अकाउंट इस पर बनाया जा चुका है तो अपना आईडी पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं। नहीं बनाया तो यदि आपको अभी तक कोई भारतीय सेना अधिकारी वेबसाइट पर अकाउंट नहीं बनाया है तो आप क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करके खुद वेबसाइट पर रजिस्टर करें। यदि आप अपने से नहीं भर रहे हैं तो आप लोग किसी भी ऑनलाइन दुकान पर जाएंगे तो आप लोग को ये पूरा रजिस्ट्रेशन क्लिक करके आप लोग को दे दिया जाएगा, कुछ पैसा लगेगा, आप लोग को बना के सब कुछ कर दिया जाएगा। रजिस्टर करने के बाद आपने अग्निपथ योजना की लिंक देखकर उस लिंक क्लिक करके अपनी भर, सेना भर्ती फॉर्म भर सकते हैं। फॉर्म भरते समय आपको अपनी व्यक्तिगत जानकारी भरनी है, अपनी आईडी प्रूफ देना है, सभी नीचे होने के बाद अपना अप्लाई बटन पर क्लिक कर देना होगा। यह प्रक्रिया पूर्ण हो जाने के बाद आपके एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड या प्रिंट कर सकते हैं। सब कुछ पूरा होने के बाद आप लोग एप्लीकेशन फॉर्म खुल जाएगा। और एक बात और बता दो, आप लोग जो ईमेल आईडी डाले सही डाले, आप लोग बार बार जो चेंज करते हैं ईमेल आईडी उसको नहीं चेंज करना है। जो हमेशा के लिए आप लोग ईमेल आईडी बनाएं उसी को देना है, क्योंकि उसी पर आप लोग का एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। कोई भी इंफॉर्मेशन देना होता है इंडियन गवर्नमेंट को तो आप लोग को उसी पर दिया जाएगा, आप लोग को ईमेल आईडी पर। और आप लोग के मन में बहुत सारे सवाल भी होते हैं, उस सवाल को भी ले लेते हैं कि आप लोग क्या क्या होगा और अग्निवीर सिलेक्शन कैसे किया जाता है। तीन, तीनों सेनाओं के लिए सिलेक्शन प्रक्रिया एक ही रहेगी। जिन भी आवेदन ने आवेदन फॉर्म भरा है उन्हें सर्वप्रथम लिखित परीक्षा पास करनी होगी। यानी तीनों सेनाओं में जो भी भर्ती प्रक्रिया है एक ही साथ चलेगी। सबसे पहले आप लोग को रिटर्न टेस्ट होगा, लिखित परीक्षा पास करेंगे तभी आप लोग को रैली भर्ती में फिजिकल लिए क्वालिफाई किया जाएगा। लिखित परीक्षा पास होने के बाद फिजिकल टेस्ट देना होगा। फिजिकल टेस्ट आपके शरीर के फिटनेस की जाँच की जाएगी, उसके बाद आप लोग को क्या मेडिकल के लिए भेजा जाएगा। यहाँ ध्यान दीजिएगा, अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न आप लोग पूछे जा सकते हैं कि आप लोग क्या क्या पूछते हैं। अग्निवीर योजना की आर्मी के लिए आयु सीमा क्या होगी? आप लोग जैसे ही बता जा चुका, अग्निवीर योजना की आर्मी के लिए आयु सीमा जो है साढ़े सत्रह वर्ष से 21 वर्ष तक रखी गई, लेकिन एक साल के लिए आयु सीमा 21 वर्ष से बढ़ाकर 23 वर्ष कर दी गई, क्योंकि कोरोना काल था, इसलिए सरकार ने इस साल के लिए बस 2022 के लिए जो आप लोग की अग्निवीर भर्ती परीक्षा चल रही है उसमें 23 साल बढ़ा कर कर दी गई। लेकिन जब आगे कभी भर्ती 2023 2024 में भर्ती परीक्षा होगी तो साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष रहेगी। आप लोग इस बात का जरूर ध्यान रखें। अग्निवीर योजना की आर्मी हाइट लिमिट क्या है? अग्निपथ योजना आर्मी हाइट की लिमिट को अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग बांटा गया, जिस जानकारी हम इसमें दे चुके हैं, ऊपर में आप लोग बता चुके हैं। अग्निपथ योजना में आर्मी वेट लिमिट क्या है? आप लोग अपने लंबाई के अनुसार आप लोग का वेट होना चाहिए, तभी आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और भी जो भी आप लोग के मन में सवाल हो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं, आप लोग को रिप्लाई जरूर किया जाएगा।